Good afternoon everyone, welcome back to my online science class. First of all हम अपने चैप्टर वन का रिवीजन कर लेते हैं। मैं आपको अपना चैप्टर नंबर वन पढ़ा रही थी, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। इसमें मैंने आपको मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स तक पढ़ा दिया था। मैन्योर्स होती है खाद और फर्टिलाइजर्स होते हैं उर्वरक। जो मैन्योर्स होती है खाद, वो प्लांट्स और एनिमल्स के वेस्ट से बनती है, और उर्वरक जो होते हैं फर्टिलाइजर्स, वो हमारे फैक्ट्रीज में केमिकल्स वगैरह से बनते हैं। अब हमारा जो टेक्स्ट टॉपिक है, आपका नेक्स्ट टॉपिक है natural methods of replenishing the soil fertility. कुदरती तरीके मिट्टी की जो फर्टिलिटी होती है उसको रिप्लेनिश करने के लिए, उसके जो न्यूट्रिएंट्स में कमी आई है उसको रिप्लेनिश करना, यानी कि भरपाई करने के कुछ कुदरती तरीके। फर्स्ट है इसमें आपका crop rotation. Another method of replenishing the soil with nutrients is by crop rotation. एक दूसरा मेथड है जिससे हम सॉइल के न्यूट्रिएंट्स को रिप्लेनिश कर सकते हैं, उसकी भरपाई कर सकते हैं, वो है एक method crop rotation. Crop rotation is the method of growing different crops alternately on the same field. Crop rotation एक मेथड होता है क्रॉप्स उगाने का, अल्टरनेटली मतलब एक के बाद एक, उसी सेम फील्ड में, यानी कि एक बार हमने एक साल में दूसरी एक खेती की, नेक्स्ट हमने उसके चेंज करके की, एक सी नहीं खेती करना, हर साल तो हर साल चेंज करके करना, ये होता है crop rotation method. For example, the farmers grow crops like wheat और barley in the first year. जैसे कि फार्मर फर्स्ट ईयर में गेहूं और बार्ले की अगर खेती करते हैं, गेहूं और जौ की पहले साल में। This is followed by growing leguminous plants like pea और soybean in the next season. तो उन्हें नेक्स्ट सीजन में कोई लेग्यूमिनस प्लांट्स की फसल उगानी चाहिए, यानी फलीदार पौधों की, जैसे कि मटर या सोयाबीन की फसल लगानी चाहिए। Leguminous plants help in the replenishment of soil with nitrogen. Leguminous plants जो होते हैं वो रिप्लेनिश कर देते हैं सॉइल में नाइट्रोजन को, नाइट्रोजन की कमी को पूरा कर देते हैं। सेकंड मेथड है आपका लीविंग द फील्ड फैलो, खाली छोड़ देना फील्ड को कुछ एक साल या दो साल। It is the process of leaving the field uncultivated fallow for one or more season. ये एक प्रोसेस होता है जिसमें फील्ड को अनकल्टिवेटेड मतलब बिना खेती के, बिना फसल के छोड़ दिया जाता है एक या दो साल के लिए, एक या मोर सीजन के लिए। Fallow land will regenerate the lost nutrient. जो फैलो लैंड होती है जिसमें कुछ फसल नहीं उगी है, तो वो अपने लॉस्ट न्यूट्रिएंट्स को खुद रीजनरेट कर लेती है, खुद बना लेती है, उसके न्यूट्रिएंट्स वापस आ जाते हैं। However due to high demand for of good of food grains this method is no long no longer followed. जैसे कि आप सब जानते हैं कि कितनी फूड की हाई डिमांड है, जितनी पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो ये मेथड अब यूज़ नहीं किया जाता है, क्योंकि हम खेतों को खाली नहीं छोड़ सकते, अब उसकी फूड की डिमांड पूरी नहीं हो पाएगी, तो ये मेथड को अब यूज़ नहीं किया जाता है। क्रॉप रोटेशन मेथड यूज़ किया जाता है कि हर साल हर सीज़न में फसल को चेंज करके लगाना।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका इरिगेशन, सिंचाई। Seed need water in the form of moisture to germinate. Seeds को नीड होती है वाटर की, मॉइस्चर की, नमी की फॉर्म में, टू जर्मिनेट, जर्मिनेट करने के लिए, मतलब एक बीज से पौधा निकलने के लिए सीड को ज़रूरत होती है वाटर की। Plants need water to draw nutrients from the soil. Plants को नीड होती है वाटर की सॉइल से न्यूट्रिएंट्स को ड्रॉ करने के लिए, खींचने के लिए, फॉर their growth, अपनी ग्रोथ के लिए, and for making food by photosynthesis, और फूड बनाने के लिए फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के through. To maintain the moisture of soil for healthy crop growth the field should be water at proper intervals. यानी कि मेंटेन रखने के लिए मॉइस्चर सॉइल में और अच्छी क्रॉप हो, अच्छी हेल्थी क्रॉप ग्रो करने के लिए फील्ड में वाटर दिया जाता है, पानी दिया जाता है प्रॉपर इंटरवल में, यानी कि time to time. The watering of crops at different intervals is called irrigation. जो वाटरिंग होती है क्रॉप्स को पानी देना डिफरेंट इंटरवल्स पे, अलग अलग टाइम पर, इसे बोलते हैं हम इरिगेशन, मीन सिंचाई। The time and frequency of irrigation vary from crop to crop, soil to soil and season to season. जो टाइम होता है पानी देने का और फ्रीक्वेंसी होती है कि कितना देना है, ये इरिगेशन की ये वेरी होती है, यानी कि अलग अलग होती है हर क्रॉप की, हर फसल की अलग होती है, हर मिट्टी में अलग होती है और हर सीज़न में अलग होती है कि कितना पानी कब देना है और किस टाइम पर देना है। फॉर एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं आपको, देखिए। The frequency of irrigation in summers is higher due to the increase rate of evaporation of water from the soil as well as from the leaves. जो फ्रीक्वेंसी होती है इरिगेशन की समर्स में वो ज़्यादा होती है, हायर, क्योंकि इवेपोरेशन का जो रेट होता है, पानी भाप बहुत तेज़ी से बनता है और इसी तरीके से लीव्स में भी इवेपोरेशन होता है, पानी बहुत जल्दी से निकलता है, उसमें लूज लॉस लॉस होता है पानी का। इस वजह से जो इरिगेशन की फ्रीक्वेंसी होती है वो समर्स में ज़्यादा होती है। सेकंड दे रखा है आपको इसमें, sandy soil needs more water with than clay soil. Sandy soil जो होती है, रेतीली सॉइल, उसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है compare to clay soil. Clay soil में इतनी नहीं होती है। सोर्सेज ऑफ इरिगेशन, सोर्सेज दे रखे हैं इरिगेशन के हमें, कौन कौन से मेथड, कौन कौन से तरीके हैं जिससे हम इरिगेशन करते हैं। The main sources of irrigation in our country are rivers, reservoirs, lakes, ponds, wells, tube wells, dams and canals. जो कुछ सोर्सेज हैं इरिगेशन के, सिंचाई के हमारी कंट्री में, वो है river, rivers, reservoirs, lake, pond, wells, tubewell, dams और कैनल। इन सबसे इरिगेशन सिंचाई की जाती है। Water from these sources is delivered by irrigation canals और pumped by using electric और डीजल पंप। वाटर इन सोर्सेज से डिलीवर किया जाता है इरिगेशन कैनल्स में, इरिगेशन कैनल्स में पंप के ज़रिए या फिर इलेक्ट्रिक या डीजल पंप से।
तो ये आपका था सोर्सेज ऑफ इरिगेशन कि हमें क्या क्या साधन है इरिगेशन के, सिंचाई हमें करने के लिए पानी कहाँ कहाँ से मिलता है, नदियों से, जलाशयों से, तालाबों से, नहरों से, इन सोर्सेज से हमें इरिगेशन के लिए वाटर मिलता है। ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ इरिगेशन, पारंपरिक तरीके सिंचाई के। The following methods of using available water of lakes, wells and canals for irrigation are called traditional methods. ये सारे तरीके अवेलेबल वाटर जो लेक में है, वेल्स में और कैनल्स मीन्स नहरों में, इनका अवेलेबल वाटर इरिगेशन के लिए यूज़ करना, इन मेथड्स को हम बोलते हैं ट्रेडिशनल मेथड्स। These are, जो ट्रेडिशनल मेथड्स हैं इरिगेशन के, उसमें है स्विंगिंग बास्केट मेथड, मोट और simple pulley system, water wheel method, chain pump method, ढेकली and रहट lever system. In all these methods water is lifted using man power और एनिमल पावर। इन सब मेथड में वाटर को लिफ्ट किया जाता है, मानी पानी उठाया जाता है मैन पावर से, या तो इंसान खुद उठाएगा या फिर एनिमल पावर से। देखिए फर्स्ट में दे रखा है आपको स्विंगिंग बास्केट मेथड है आपका, इस तरीके हिलाकर दो लोग सिंचाई करते हैं, पानी डाल देते हैं। मोट और सिंपल पुली मेथड है ये, एक कढ़ाई एक बर्तन लेकर उससे उन्होंने पानी दिया है। थर्ड दे रखा है इसमें आपका वाटर व्हील मेथड, ये वाटर व्हील मेथड है। फिर आपका चेन पुल पंप मेथड, ढेकली एंड रहट लीवर सिस्टम दे रखा है। नेक्स्ट है आपका मॉडर्न मेथड्स ऑफ इरिगेशन, आधुनिक तरीके सिंचाई के। Once the water is lifted up, methods to use the water economically have been developed these days. एक बार जब हम पानी को लिफ्ट कर लेते हैं, ले ले लिया हमने पानी को, अब जो मेथड्स हैं वाटर को यूज़ करने के इकोनॉमिकली की अच्छे से उसका किफ़ायती यूज़ करें, उसका ज़्यादा बर्बाद ना हो, तो ऐसे कुछ मेथड डेवलप कर लिए गए हैं। Two of these method, sprinkler system and drip system are giving below. ऐसे एक दो मेथड हैं जिसमें वाटर को इकोनॉमिकली यूज़ किया जाता है, इसमें है एक स्प्रिंकलर सिस्टम और नेक्स्ट है आपका drip system. Sprinkler system is used where the soil can not retain water for long और where sufficient water is not available. Sprinkler system वहाँ यूज़ होता है जहाँ सॉइल काफ़ी टाइम तक पानी को रोके नहीं रखता है और जहाँ सफिशिएंट वाटर अवेलेबल नहीं होता है, वहाँ इसका यूज़ किया जाता है स्प्रिंकलर सिस्टम का। Rotating nozzles are attached perpendicular pipes at regular intervals. इसमें रोटेटिंग नोजल्स होते हैं, घूमते हुए नोजल्स लगा दिए जाते हैं एक खड़े पाइप पर, दूर थोड़े थोड़े रेगुलर इंटरवल्स पर, और ये ऐसे रोटेट करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। Water gets sprinkled on crops as if it is raining, और पानी ऐसे उस पर छिड़का जाता है, स्प्रिंकल होता जाता है जैसे कि बारिश हो रही है। सेकेंड है इसमें आपका drip system is an economical method of irrigation. ये एक इकोनॉमिकल किफ़ायती तरीका है इरिगेशन का।
This system involves providing water drop by drop at the roots of the plants, thus water is not wasted. इस सिस्टम में पानी को जो प्रोवाइड किया जाता है बूंद बूंद करके दिया जाता है प्लांट्स की रूट को, इस तरीके से वाटर वेस्ट नहीं होता है। This system is practised in regions where the water availability is poor. ये सिस्टम वहाँ यूज़ किया जाता है, उन इलाकों में यूज़ किया जाता है जहाँ पानी की अवेलेबिलिटी पुअर होती है, जहाँ बहुत कम पानी होता है।
Now homework time, just pause the video and note down the questions which I have mentioned on the screen. Thank you and goodbye.